स्वागत है आपका इस चैनल में जिसका नाम है लीगल क्लिनिक, जिसमें मैं आपको अलग-अलग इंडियन लीगैलिटी या कानून के बारे में अवेयर करता हूं। इस वीडियो में हम बात करेंगे कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 22 के बारे में। आर्टिकल 22 उन केसेस से संबंधित है जिसमें गिरफ्तारी और डिटेंशन से संरक्षण मिल सकता है। इसके क्लॉज 1 के अनुसार किसी व्यक्ति को जिसे गिरफ्तार किया गया है उसे इसके करने के कारणों के बारे में अवगत कराए बिना डिटेन्ड नहीं किया जाएगा और इसके लिए उसे किसी वकील से सलाह लेने से या अपना बचाव करने से वंचित नहीं किया जाएगा। क्लॉज 2 के अनुसार हर व्यक्ति को जिसे गिरफ्तार किया गया है या प्रिवेंटिव डिटेंशन में रखा गया है उसे 24 घंटे के अंदर निकटतम मजिस्ट्रेट के सामने उपस्थित करना जरूरी है, जिसमें उस समय को जिसमें वो यात्रा जो गिरफ्तारी में रखे गए जगह से लेकर मजिस्ट्रेट की कोर्ट तक की जाती है को शामिल नहीं किया जाएगा और किसी भी ऐसे व्यक्ति को उस समय सीमा से अधिक प्रिवेंटिव डिटेंशन में नहीं रखा जाएगा जो समय सीमा मजिस्ट्रेट द्वारा निर्धारित की गई है। क्लॉज 3 के अनुसार क्लॉज 1 और 2 की बात किसी ऐसे व्यक्ति पर लागू नहीं होगी जो क कोई ऐसा व्यक्ति जो उस समय में अन्य देश में रहा शत्रु हो, ख कोई ऐसा व्यक्ति जिसे किसी प्रिवेंटिव डिटेंशन लॉ के अंतर्गत गिरफ्तार या डिटेन्ड किया गया हो। क्लॉज 4 के अनुसार कोई भी कानून जो प्रिवेंटिव डिटेंशन उपलब्ध कराता है डिटेन्ड किए गए व्यक्ति को 3 महीने से ज़्यादा डिटेन्ड नहीं रख सकती, जब तक कि क ऐसे व्यक्तियों से जो उच्च न्यायालय में न्यायाधीश हैं या न्यायाधीश रहे हैं या न्यायाधीश नियुक्त होने के लिए काबिल हैं मिलकर बने सलाहकार बोर्ड ने 3 महीने की उक्त अवधि की समाप्ति से पहले कोई रिपोर्ट नहीं दी है कि ऐसे डिटेंशन के लिए पर्याप्त कारण है। ख ऐसे व्यक्ति को क्लॉज 7 के सब क्लॉज क और ख के अधीन संसद द्वारा बनाई गई विधि के उपबंधों के अनुसार नजरबंद नहीं किया गया है। क्लॉज फाइव, जब किसी व्यक्ति को किसी ऐसे कानून के तहत जो प्रिवेंटिव डिटेंशन प्रदान करता है के अंतर्गत डिटेन्ड किया जाता है तो उस अथॉरिटी को जो यह ऑर्डर पास करती है को शीघ्र अतिशीघ्र डिटेन्ड किए गए व्यक्ति को उन ग्राउंड्स के बारे में बताना होगा और उसे आदेश के विरुद्ध अपना पक्ष रखने के लिए उसे शीघ्र अतिशीघ्र अवसर देना होगा। क्लॉज छः के अनुसार क्लॉज पाँच की किसी बात से ऐसा आदेश जो उस उस क्लॉज में निर्दिष्ट है करने वाली अथॉरिटी के लिए ऐसे तथ्यों को प्रकट करना आवश्यक नहीं होगा जिन्हें प्रकट करना ऐसी अथॉरिटी लोकहित के विरुद्ध समझती है। क्लॉज सात, संसद कानून द्वारा निर्धारित कर सकेगी कि क किन परिस्थितियों के अधीन और किस वर्ग या वर्गों के मामलों में किसी व्यक्ति को प्रिवेंटिव डिटेंशन को उपलब्ध करने वाली किसी कानून के अधीन तीन महीने से अधिक अवधि के लिए क्लॉज चार के सब क्लॉज क के अनुसार सलाहकार बोर्ड की राय प्राप्त किए बिना डिटेन्ड किया जा सकेगा। ख, किसी वर्ग या वर्गों के मामलों में कितनी अधिकतम अवधि के लिए किसी व्यक्ति को प्रिवेंटिव डिटेंशन प्रदान करने वाली किसी कानून के अधीन डिटेन्ड किया जा सकेगा। ग, क्लॉज चार के सब क्लॉज क के अधीन की जाने वाली जांच में सलाहकार बोर्ड द्वारा अनुसरण की जाने वाली प्रक्रिया क्या होगी। आइए अब कुछ केस स्टडी समझते हैं। तमिलनाडु राज्य बनाम सेंथिल कुमार के केस में डिटेंशन आदेश की वैधता को चुनौती दी गई। इस प्रस्तुत मामले में डिटेन्ड व्यक्ति को डिटेन तो किया गया, लेकिन उसको अपना बचाव प्रस्तुत करने के लिए कोई अवसर नहीं दिया गया, जिसकी वजह से डिटेंशन ऑर्डर को अवैधानिक एवं निरस्त करने योग्य निर्धारित किया गया। एक दूसरे केस में जिसमें अब्दुल नासिर स्माइल बनाम स्टेट ऑफ महाराष्ट्र और अन्य के केस में कोर्ट ने यह माना कि अगर राज्य सरकार किसी डिटेन्ड व्यक्ति को मजिस्ट्रेट के सामने प्रस्तुत करने में बहुत देर लगाती है और तब भी उसका डिटेंशन जारी रखती है तो इस डिटेंशन को अवैधानिक माना जाएगा। संविधान का अनुच्छेद बाईस पाँच राज्य सरकार पर यह ड्यूटी देती है कि वह डिटेन्ड व्यक्ति को शीघ्र अतिशीघ्र कोर्ट के सामने प्रस्तुत करे। तो ये थी जानकारी आर्टिकल 22 के बारे में। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट करना नहीं भूलिएगा और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को क्लिक कीजिएगा ताकि फ्यूचर में आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। धन्यवाद देखने के लिए। अपना ध्यान रखिए। नमस्ते।